हेलो गुड इवनिंग दोस्तों। दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे भारत सरकार के द्वारा कुछ ही दिनों पहले एक नई गाइडलाइन जारी की गई कि B.Ed वाले भी अब फ़र्स्ट लेवल के अंदर आवेदन कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हम उसी के बारे में बात करेंगे। तो वीडियो शुरू करें उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं भारत का राजपत्र, द गैजेट ऑफ़ इंडिया. यहाँ पे आप ये भी देख सकते हैं कि जो निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा अधिनियम 2009 है कि धारा 23 की उपधारा द्वारा प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग करते हुए और स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग, मानव संसाधन विकास मंत्रालय, भारत सरकार द्वारा जारी दिनांक 31 मार्च 2010 की अधिसूचना के अनुसरण में राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद एदत द्वारा अधिसूचना की तिथि में पुनः अधिसूचना जो 23 अगस्त 2010 को भारत सरकार के राजपत्र असाधारण भाग थर्ड अनुच्छेद चार दिनांक 25 अगस्त 2010 को प्रकाशित अधिसूचना में निम्नलिखित संशोधन करते हुए अधिसूचना जारी की गई है। तो यहाँ पे जो B.Ed वाले हैं, उनके लिए ये अधिसूचना जारी की गई है कि वो अब प्रथम लेवल के अध्यापक भी बन सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, जिसने एनसीटी द्वारा मान्यता प्राप्त संस्थान से शिक्षा स्नातक की उपाधि प्राप्त की, उस पर कक्षा एक से पांचवी तक पढ़ाने के लिए अध्यापक के रूप में नियुक्त हेतु विचार किया जाएगा। किंतु इस प्रकार अध्यापक के रूप में नियुक्त व्यक्ति को प्राथमिक शिक्षक के रूप में नियुक्त होने के दो वर्ष के भीतर एनसीईटी द्वारा मान्यता प्राप्त प्राथमिक शिक्षा में छह महीने का एक सेतु पाठ्यक्रम, जिसे ब्रिज कोर्स के नाम से भी जाना जाता है, आवश्यक रूप से पूरा करना होगा। तो यहाँ पे हम बात करेंगे कि जो CTET है और राजस्थान के अंदर रीट चलती है तो CTET और रीट के बारे में बात करेंगे कि CTET के अंदर या रीट के अंदर फ़र्स्ट लेवल के लिए आवेदन कर पाएँगे B.Ed वाले या नहीं कर पाएँगे। तो मैं आपको बता दूँ कि उन्हें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, वो जो B.Ed कर रखी है जिन्होंने, वो CTET फ़र्स्ट लेवल और जो बी रीट चलता है राजस्थान के अंदर, उसके फ़र्स्ट लेवल के लिए आवेदन कर पाएँगे। लेकिन इसमें शर्त ये होगी कि जो आपके 50 प्रतिशत अंक है वो आपके स्नातक के अंदर होनी चाहिए। अगर आपने B.Ed सॉरी बीए कर रखा है, बीएससी कर रखी है, बीकॉम कर रखी है, तो इसके अंदर आपके 50 प्रतिशत अंक यहाँ पे होने चाहिए, तभी आप फ़र्स्ट लेवल के लिए आवेदन कर पाएँगे। और इसके अंदर अगर आप शिक्षक बन जाते हैं, यानी आप क्वालिफाई हो जाते हैं, तो उसके बाद आपको एक कोर्स करना होगा जिसे ब्रिज कोर्स के नाम से जाना जाता है। तो ये छः महीने का कोर्स है, तो इसमें तो आपको कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, क्योंकि ये तो शिक्षक बनने के दो वर्ष के अंदर करना है, तो कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको। आप जो CTET है और रीट है या फिर कोई भी हो, यूपी टेट हो, तो आप फ़र्स्ट लेवल के लिए आवेदन कर पाएँगे। अगर आपने B.Ed कर रखी है तो, चाहे B.Ed आपने चार साल वाली की हो, दो साल वाली की हो या एक साल वाली B.Ed कर रखी हो, तो आप इसमें आवेदन कर पाएँगे। तो धन्यवाद, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।